Hello everyone, welcome back to my channel. So episode 15 के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर मी सोचती है कि कहीं मैं जीन से सच में प्यार तो नहीं करने लगी, और वो कमेंट्स के वजह से बहुत ज़्यादा सैड रहती है। उसके बाद वो मुँह को बोलती है कि हाँ मुझे तो जीन से प्यार है ही क्योंकि वो तो मेरा फियांसे है। उसके बाद वो मन में सोचती है कि कहीं मैं कुछ ज़्यादा ही जीन से अट्रैक्ट तो नहीं हो गई। उसके बाद यहाँ पर मुँह उसे बोलता है, मी मैं तुम्हारी प्रॉब्लम समझ सकता हूँ, अभी तुम्हारे साथ जैसा सिचुएशन चल रहा है सभी कोई तुम्हारे ऊपर ही नज़र रखेंगे, जितने भी मीडिया वाले होंगे। और जहाँ तक बात रही जीन और जियान की, वो दोनों तो बहुत ही टॉप लेवल पर है और वो दोनों एक सेलिब्रिटी जैसे हैं अपने अपने इंडस्ट्री में, तो इसलिए उनके वजह से तुम भी हाईलाइट होती रहोगी। तो यहाँ पर मी बोलती है, एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा सैड फील कर रही हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि मैं ही जीन और जियान के बीच में आ रही हूँ, क्योंकि अगर उन दोनों को कंपेयर किया जाए तो उन दोनों के मुकाबले तो मैं कुछ भी नहीं हूँ। तो मुँह से बोलता है कि मी इस तरह की बातें मत करो, तुम अपने ऊपर हर चीज़ क्यों ले रही हो, वो लोग बहुत ज़्यादा ही पॉपुलर है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम उनसे कम हो, तुम भी अपने जगह पर बहुत अच्छी हो। उसके बाद मुँह से बोलता है, अगर तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो या कोई प्रॉब्लम फेस करो तो तुम मेरे पास आ सकती हो, मैं हमेशा तुम्हारी हेल्प करूँगा, अब से हम लोग फ्रेंड्स हैं। तो यहाँ पर मी मुँह को thank you बोलती है। उसके बाद हमें यहाँ पर दिखाया जाता है कि मुँह उसके फ़ोन के वॉलपेपर में लगी हुई मुँह के जैसे ही दिखने वाली एक लड़की की पिक रहती है जिसे वो देख रहा होता है। अब ये लड़की कौन रहती है वो तो हमें आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। तो यहाँ पर मुँह बोलता है thank you, तुम्हारे वजह से ही मैं मी से मिल पाया। उसके बाद हमें यहाँ सीन में दिखाया जाता है मी आकर के जीन को बोलती है कि मैं प्रेसिडेंट मुँह से मिलकर आ गई हूँ, तुम्हें बाकी जो सामान उनको भिजवाना है प्रोजेक्ट के रिलेटेड तुम उन्हें भिजवा सकते हो, वो रेडी है हमारा सामान लेने के लिए। तो यहाँ पर जीन बहुत खुश रहता है क्योंकि उसकी कंपनी की बहुत अच्छी ग्रोथ हुई रहती है, इसलिए वो मी को बोलता है कि मी आओ मैं तुम्हें एक चीज़ दिखाता हूँ। और फिर वो उसे बताता है कि पहली बात तो ये है हमारी कंपनी में स्पोक्स पर्सन कौन बनेगा वो तय हो गया है, और दूसरी बात ये है हमारा कंपनी का प्रॉफिट भी बहुत अच्छा चल रहा है और ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ, इसलिए मैं तुम्हारी सैलरी डबल करता हूँ और इस साल के एंड में तुम्हें बोनस भी मिलेगा। तो यहाँ पर मी उसे बोलती है कि ठीक है, अगर तुम्हें और कुछ नहीं बोलना है तो मैं चलती हूँ, और फिर ये बोल के वो चली जाती है। उसके बाद जीन सोचता है वैसे तो ये इतना अच्छा खासा कमा रही है और मैंने इसे ये भी बोला कि मैं इसकी सैलरी डबल कर दूंगा, बट इसने कुछ रिएक्ट क्यों नहीं किया। उसके बाद यहाँ पर मी सोचती है कि वैसे मुझे उस लड़के से प्यार कैसे हो गया, और वो अपनी एंगेजमेंट रिंग देख रही होती है। उसके बाद वो मन में ही बोलती है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है, मैं जीन के साथ ज़्यादा अटैच नहीं हो सकती। उसके बाद तभी वो अपना फ़ोन चेक करती है जिसमें जियान उसे मैसेज करती है कि मी मुझे तुमसे मिलना है। तो यहाँ पर मी सोचती है कि आखिर जियान मुझसे क्यों मिलना चाहती है। उसके बाद वो जियान से मिलने उसके घर पहुँचती है और उसे बोलती है कि बोलो तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया, क्या तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत है।
तो जियान उसे बोलती है कि मी, मुझे तुमसे माफ़ी मांगनी है। तो यहाँ पर मी उसे बोलती है कि माफ़ी बट क्यों? तो जियान उसे बोलती है कि मैंने जितने भी ऑनलाइन कमेंट्स थे वो सारे पढ़े, मुझे पता है उस कमेंट की वजह से तुम्हें बहुत बुरा फील हो रहा है और ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ। मैंने ही जिन के साथ अपनी फ़ोटो पोस्ट कर दी जिसके वजह से तुम्हें इतना कुछ सुनने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मी उसे बोलती है कि नहीं, तुम इसमें अपने आप को ब्लेम क्यों कर रही हो, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। वैसे मुझे तो बैड कमेंट्स की आदत है, लोग मुझे बैड कमेंट्स भी करते हैं और अच्छे कमेंट्स भी करते हैं, तो मुझे इन सब की तो आदत है और तुम्हें तो इन सब कमेंट्स की आदत नहीं होगी, इसलिए मैंने सोचा कि मैं तुम्हें बुला कर तुमसे थोड़ी बातें कर लूँ और इन कमेंट्स की वजह से कहीं तुम्हारे और जीन के बीच के रिलेशन में अफेक्ट ना पड़े। तो मी उसे बोलती है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, आप चिंता मत करो और आप अपने आप को ब्लेम करना बंद करो, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। तो जियान उसे बोलती है तो तुम्हारे और जीन के बीच में सब कुछ ठीक तो है ना? तो मी बोलती है कि हाँ, हमारे बीच में सब कुछ ठीक है, वैसे हम लोग अदर कपल्स की तरह नहीं है जो छोटी-छोटी चीज़ों पे बहुत सारी बातें करते हैं, और वैसे भी हम लोग दोनों जॉब करते हैं तो हम लोग दोनों ही अपने-अपने काम में बिजी है और वो भी अभी सेल्स चल रहा है तो बहुत ज़्यादा बिजी है, तो हमें इन सब के बारे में बात करने के टाइम ही नहीं है। तो यहाँ पर जियान बोलती है तब तो अच्छी बात है, शायद मैंने ही तुम्हें और जीन को गलत समझ लिया हो, है ना। उसके बाद यहाँ पर जियान बोलती है तुम और जीन ज़्यादा बातें नहीं करते तो तुम्हें इनसिक्योर फील नहीं होता? तो मी उसे बोलती है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे इनसिक्योरिटी फील नहीं होती है, वो मेरी सारी बातों को समझ जाता है। तो जियान उसे बोलती है कि लगता है जीन जिस तरह से अपनी हेल्थ का ख्याल रखता है वैसे ही वो तुम्हारा भी ख्याल रखता है। उसके बाद जियान बोलती है कि वैसे क्या मैं तुम्हारी लव एडवाइज़र बन सकती हूँ? मी बोलती है कि क्या आप सच में मुझे लव के बारे में टिप्स दे सकती है? तो जियान बोलती है हाँ बिल्कुल। उसके बाद वो बोलती है कि अगर तुम्हें अपने पार्टनर के दिल के करीब आना है तो तुम्हें सबसे पहले उसके मन को खुश रखना होगा और उसके मन को खुश करने के लिए तुम्हें उसे अपने हाथों से बनाकर खाना खिलाना पड़ेगा और उसके लिए तुम जब भी रात को ऑफिस से जाती हो तो उसे एक गिलास दूध दिया करो। तो यहाँ पर हमें सीन में दिखाया जाता है कि जीन अपने सिक्योरिटी को कॉल करके बोलता है मी के बारे में जितने भी गलत कमेंट्स किए गए हैं उन सारों को डिलीट करवा दो और उसके बाद भी अगर कोई भी गलत कमेंट करता है मी के बारे में तो मुझे उन सब की लिस्ट भेजो, मैं उन सब के ऊपर कार्रवाई करूँगा। उसके बाद तभी हमें यहाँ दिखाया जाता है कि जियान के कहने पर मी यहाँ पर जीन के लिए कुछ स्नैक्स लेकर आती है। तो जीन बोलता है कि अब तुम्हें फाइनली रियलाइज़ हो गया क्या कि तुम मुझे बहुत ही बुरे तरीके से ट्रीट करती हो, क्योंकि तुम तो सुबह में मुझे इग्नोर करके चली गई थी और अभी स्माइल वाला फेस लेकर मेरे सामने आ रही हो, तुम सच में टू फेस्ड इंसान हो। तो मी उसे बोलती है सुबह मैं बहुत ज़्यादा सैड फील कर रही थी क्योंकि कुछ इंसिडेंट हुआ था मेरे साथ इसलिए। तो यहाँ पर जीन उसे बोलता है कि तुम क्या सोचती हो कि तुम छोटे-छोटी चीज़ों को अपने अंदर छुपा लोगी तो मुझे पता नहीं चलेगा और इन छोटी-छोटी चीज़ों के लिए तो तुम मुझे इग्नोर करोगी।
तो यहाँ पर मी बहुत ज़्यादा सैड हो जाती है और उसे बोलती है तो तुम्हें सब कुछ पता चल गया? जीन बोलता है कि तुम मेरे फियांसे हो, मुझे पता नहीं चलेगा तो किसे पता चलेगा, और फ्यूचर में जब भी तुम्हारे साथ कुछ भी प्रॉब्लम हो तो हमेशा मुझे बताया करो, भले ही मैं जितना भी बिजी हूँ मैं तुम्हारी सारी प्रॉब्लम्स को सुनूंगा और तुम्हारे लिए मैं टाइम भी निकालूंगा। इस तरह से मन में रखने से मुसीबतें टल नहीं जाती। तो यहाँ पर मी बोलती है बट मैं तुम्हारी रियल फियांसे थोड़ी ना हूँ। तो यहाँ पर जीन उसके गालों में पिंच करता है। तो मी बोलती है ठीक है ठीक है, मेरे गाल छोड़ दो, मुझे दर्द हो रहा है, मैं नेक्स्ट टाइम से पक्का तुम्हें सब कुछ बताऊंगी। तभी यहाँ पर अचानक से जीन के पेटों में दर्द होने लगता है। तो मी उसे बोलती है कि क्या हो गया तुम्हें? तो जीन उसे बोलता है कि तुमने खाने में क्या मिलाया था? तो मी उसे बोलती है कि मैंने तो कुछ नहीं मिलाया। तो जीन बोलता है कहीं ये एक्सपायर तो नहीं हो गया? तो मी बोलती है कि नहीं नहीं, ये एक्सपायर तो नहीं हुआ है, ये तो मैंने अभी अभी बाहर से मंगवाया है। तो जीन उसे बोलता है कि वैसे ये है क्या? तो मी उसे बताती है कि ये मिल्क से बनी हुई टोफू है। तो जीन बहुत गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि मी क्या तुम मुझे मारना चाहती हो, मैं मिल्क नहीं पीता, मुझे मिल्क से एलर्जी है। और फिर ये बोलकर जीन चला जाता है और मी भी उसके पीछे पीछे जाती है और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्द इसका नेक्स्ट एपिसोड लेकर के आऊंगी, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।